Everyone, welcome back to Eklavya Study Point. तो आज हम क्लास ट्वेल्व का टूरिज़्म, जिसका unit 4 ITINERARY PLANNING को डिस्कस करने जा रहे हैं। इस यूनिट में बेसिकली आप समझेंगे आइटनरी क्या होता है, आइटनरी कैसे प्लान किया जाता है, आइटनरी को प्लान करते वक्त किन किन बातों का ध्यान रखा जाता है। तो इन सारी चीज़ों को आज हम डिस्कस करेंगे इस unit 4 में। तो आज का यूनिट स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी, अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो class twelfth A S P new group search करके आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट हम इस यूनिट का INTRODUCTION करेंगे। तो जो हमारा आइटनरी होता है वो जाना जाता है टूर प्लान के रूप में। क्या किसी भी जर्नी या किसी भी टूर के प्लान के रूप में आइटनरी को जाना जाता है, ठीक है। इसमें टूर प्रोग्राम्स तथा टाइम टेबल और सभी इंफॉर्मेशन दी जाती हैं। जितने भी टूर प्रोग्राम्स होंगे, इंफॉर्मेशन, टाइम टेबल, इन सारी चीज़ों को कौन कौन से प्लेसेस को विज़िट किया जाएगा, डे बाय डे कौन से साइट सीन होंगे, इन सारी बातों का जानकारी दी जाता है हमारे को आइटनरी में। ओके, तो और जो आइटनरी होती है वो कॉम्बिनेशन होती है टूरिज़्म के सभी कंपोनेंट्स का, ठीक है, जो सभी कंपोनेंट्स को मिलाकर एक प्रोडक्ट रेडी करती है फॉर सेल। तो itinerary is a combination of a different components of tourism, जो कि product ready for sale. I hope कि आपको इतना क्लियर हुआ होगा। तो ये तो था हमारा INTRODUCTION. तो नेक्स्ट हम अब आ जाते हैं ITINERARY PLANNING. ITINERARY PLANNING इसमें बेसिकली जो सेल्स प्रोसेस होता है, ITINERARY PLANNING में जो सेल्स प्रोसेस होता है उसको फीचर करने के लिए, परफॉर्म करने के लिए परफॉर्म करने के लिए सेल्स प्रोसेस होता है क्या, ITINERARY PLANNING, ठीक है। इसीलिए इसमें क्या होता है कि आइटनरी जो डेवलप होता है वो सेल्स का जो परफॉर्म होता है उसको करने के लिए होता है। तो ये जो किसी जर्नी का डिटेल प्लान होता है, आइटनरी जो होता है वो किसी भी जर्नी का डिटेल प्लान होता है। Specially list of places to visit, specially क्या होता है इसमें कौन कौन से प्लेसेस को विजिट किया जाएगा। ओके, और जो ट्रैवल रूट क्या होने वाला है, इसमें क्या होता है कि जितने भी ट्रैवल के दौरान हम रूट को जिस जिस रूट से हम जाने वाले हैं उन सारे रूट्स के बारे में डिटेल में बताया जाता है। ओके, और इसमें क्या होता है, an account of a journey, किसी भी यात्रा का या जर्नी का सारा लेखा जोखा हमें किस में दिया जाता है, आइटनरी में दिया जाता है, ठीक है। और ये जो आइटनरी होती है वो एक तरह से गाइड बुक होती है ट्रैवलर्स के लिए, जो सभी ट्रैवल प्लान, शेड्यूल्ड और इन सारी सभी जुड़ी हुई जानकारियों को हमें ट्रैवल आइटनरी से पता चलता है। ट्रैवल आइटनरी में ये सारी चीज़ें मेंशन होती हैं। तो चलिए नेक्स्ट हम आ जाते हैं importance of travel itinerary.
कई बार ये क्वेश्चन उठ जाता है कि टूर आइटनरी बनाने की क्या ज़रूरत है, हम डायरेक्ट ऐसे भी तो ट्रैवल करने जा सकते हैं, क्यों फालतू में टाइम वेस्ट करना, और है ना। तो ऐसा है कि टूर आइटनरी बनाना, जैसे कि आप किसी भी काम को करने से पहले उसके लिए प्लान करते हैं, किसी भी काम का अगर आपको अच्छा रिजल्ट चाहिए तो उसके लिए प्लान करते हैं, है ना। तो वैसे ही अगर आपको टूर को यादगार बनाना है, टूर के दौरान कोई भी प्रॉब्लम ना हो, इसलिए हम आइटनरी बनाना ज़रूरी हो जाता है और इसलिए हम आइटनरी बनाते हैं। तो जो आइटनरी होता है वो एक तरह का की कंपोनेंट होता है जो टूर प्लान की ऑर्गेनाइज रखने के लिए, जितन जो टूर का प्लान है उसको ऑर्गेनाइज रखने के लिए और जो आपका टाइम है उसको मैक्सिमाइज़ करने के लिए, आपके वोकेशन टाइम को मैक्सिमाइज़ करने के लिए बहुत ज़रूरी हो जाता है हमारा टूर आइटनरी, ठीक है। और इससे आइटनरी की वजह से आप ये डिसाइड कर सकते हैं how many sites और activities you can squeeze in comfortably. इसकी वजह से आप कम टाइम में भी ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिविटीज़ और साइट सीइंग कर सकते हैं, because आपका पहले से ही हर चीज़ प्लान्ड होगा तो आपको प्लान करने में आपका टाइम ख़त्म नहीं होगा, तो उतने टाइम में आप और एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ और एक्स्ट्रा साइट सीइंग कर सकते हैं, ठीक है। और इसमें क्या होता है, आइटनरी के थ्रू आप ज़्यादा से ज़्यादा साइट सीन और एक्टिविटीज़ कर स्क्वीज़ कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया। और इन सारी डिटेल्स को टूरिस्ट के दौरान, और इसमें ये भी होता है कि अगर ये सारी जो डिटेल्स हैं वो कई बार क्या होता है कि जो टूरिस्ट हैं वो भूल जाते हैं, तो इस आइटनरी की वजह से अगर कोई डिटेल टूरिस्ट भूल भी जाता है तो उसे याद आ जाता है। इसमें भी हमारा आइटनरी बहुत हेल्प करता है, ठीक है। तो I hope कि आपको यहाँ तक क्लियर हो रहा होगा। तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं टाइप्स ऑफ टूर आइटनरी। तो बेसिकली टूर आइटनरी के थ्री टाइप्स होते हैं, स्केलेटल, टेक्निकल और डिस्क्रिप्टिव। जब हम स्केलेटल की बात करते हैं तो इसमें क्या होता है कि जो हमारा स्केलेटल होता है इसमें शेड्यूल्ड वाइज सारी इन्फॉर्मेशन दी जाती है, शेड्यूल्ड वाइज प्रीलिमिनरी एक्टिविटीज़, इन सारी चीज़ों की डिटेल्स मेंशन होती हैं। इसमें डे डेली बेसिस पे कौन कौन सी सर्विसेज दी जा रही हैं, कौन कौन से एक्टिविटीज़ साइट सीइंग करी जाएंगी, डिटेल सर्विसेज दी जाएंगी, उन सारी चीज़ों को शेड्यूल्ड वाइज मेंशन किया जाता है स्केलेटल आइटनरी में, ओके। और जो सेकंड हमारा आ जाता है टेक्निकल आइटनरी, इसमें क्या होता है, स्पेसिफिक the details, जितने भी शेड्यूल्ड है उसमें transportation, arrival and departure, accommodation, इन सारी डिटेल्स को टेक्निकल में दिया जाता है। इसमें क्या होता है कि फ़्लाइट से टूरिस्ट कब आ रहा है, कब जा रहा है, साइट सीइंग कहाँ कहाँ करना है, कितने घंटे की साइट सीइंग दी जा रही है, इन सारी डिटेल्स को हमारे टेक्निकल आइटनरी में दिया जाता है, ओके। और जो हमारा थर्ड आ जाता है वो है डिस्क्रिप्टिव आइटनरी, जैसे इसका नाम से पता चला है डिस्क्रिप्टिव, पूरे डिस्क्राइब करके, है ना। Provides a narrative of the planned activities and destination visits.
जहाँ जहाँ पर भी घूमना है, जो पहले से ही प्लान है, उन सारी डिटेल्स दी जाती है हमें डिस्क्रिप्टिव आइटनरी में। ओके, जितनी भी एक्टिविटीज़ कराई जा रही हैं, इसमें क्या होता है, इसलिए बेसिकली होता है आ, जितनी भी एक्टिविटीज़ कराई जा रही है इन सारी चीज़ों को डिटेल में दिया जाता है। जैसे कि इस डिस्क्रिप्टिव इसके नाम से पता चल रहा है, तो इसमें सारी चीज़ें अच्छे से डिस्क्राइब करी जाती है, कहाँ कहाँ पे घूमना है, कहाँ कितने टाइम के लिए घूमना है, ये सारी चीज़ें। ओके, I hope कि आपको यहाँ तक क्लियर हो रहा होगा। तो नेक्स्ट हम और नेक्स्ट स्लाइड में आने से पहले मैं आपको ये भी बताना चाहूँगी कि जो हमारा डिस्क्रिप्टिव आइटनरी होता है, इसका जो पर्पस होता है, इसमें जितनी भी एक्टिविटीज़ और साइट सीइंग कराई जाती हैं, इसका बेसिकली पर्पस होता है मार्केटिंग। इसका मेन पर्पस क्या होता है, मार्केटिंग पर्पस से ही इसमें जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं वो कराई जाती हैं। ओके, ये तो अभी हमने थ्री टाइप्स ऑफ आइटनरी को डिस्कस किया, पर जो आइटनरीज होती हैं वो अकॉर्डिंग टू the person भी डिफ्रेंशिएट करी जा सकती हैं। अकॉर्डिंग टू the person भी हम आइटनरीज को डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो इसमें हमारा फर्स्ट हो जाता है टूरिस्ट आइटनरी। जैसे इसके नाम से पता चल रहा है टूरिस्ट आइटनरी, इसमें क्या होता है, इसमें ये सारी डिटेल्स दी जाती हैं जो कि टूरिस्ट को नीड होती है और जो टूरिस्ट जानना चाहता है relating all aspects of the tour. Tour से रिलेटेड जितनी भी जानकारियों को टूरिस्ट जानना चाहेगा, उसको जितनी ज़रूरत होगी वो सारी डिटेल्स दी जाती है किसमें, टूरिस्ट आइटनरी में। ओके, और जो सेकंड हमारा होता है टूर मैनेजर्स आइटनरी आइटनरी इसमें क्या होता है, जो टूर मैनेज कर रहा होता है उसके लिए आइटनरी होती है बेसिकली। इसमें क्या होता है, it includes information all tour related elements. Tour से रिलेटेड जितने भी एलिमेंट्स वगैरह होते हैं, इन सारी डिटेल्स और इंफॉर्मेशंस को जो कि मैनेजर्स के लिए होता है, ताकि जो मैनेजर है वो पैसेंजर्स को अकोमोडेशन एक्सेट्रा, इससे क्या होगा कि अगर मैनेजर के पास भी आइटनरी होगी तो उसको पता होगा कि उसको कौन कौन सी चीज़ें करवानी है और टूरिस्ट को क्या क्या प्लान करवाना है और कैसे कैसे करवाना है ना। तो इसलिए मैनेजर के पास भी आइटनरी होना ज़रूरी है। तो जो टूर मैनेजर्स आइटनरी होते हैं ये बेसिकली टूर के मैनेजर के लिए होती है। इसमें सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह दी जाती है कि पैसेंजर कौन कौन से हैं, कित कब आएंगे और कौन कौन से अकोमोडेशन में रहेंगे, जो चीज़ें मैनेजर्स को रिक्वायर्ड होती हैं। ओके, तो और इसमें अगला होता है हमारा वेंडर्स आइटनरी। वेंडर्स वो होते हैं जो सारी चीज़ों को प्रोवाइड करवा रहे होते हैं, जो किसी भी सर्विस को सेल कर रहे होते हैं, है ना। तो इसमें क्या होता है, provide general tour itinerary to the vendors, help them to offer scheduled services and facilities to the tourist. क्योंकि अगर वेंडर्स के पास आइटनरी होगी तो वो ज़्यादा अच्छे से समझ पाएंगे कि सर्विसेज को किस शेड्यूल्ड में देना है और जो फैसिलिटीज़ हैं उन सारी कौन कौन सी फैसिलिटीज़ को टूरिस्ट को देना है। तो इन सारी चीज़ों में जो वेंडर्स होगा वो कंफर्टेबली और इजीली प्रोवाइड करा पाएगा, इसीलिए वेंडर्स आइटनरी होती है। और नेक्स्ट हमारा होता है बस ड्राइवर आइटनरी। जैसे इसका नाम से पता चल रहा है, ये आइटनरी बस ड्राइवर के लिए होती है, ताकि अगर बस ड्राइवर के पास भी आइटनरी होना ज़रूरी है, ताकि उसे पता रहे कि कौन से पॉइंट से पिकअप करना है, कौन से पिकअप पे ड्रॉप आउट करवाना है, है ना। और रूट मैप भी होना चाहिए कि कौन से रूट से रूट से लेके जाना है ड्राइवर को, है ना, ताकि वो अपने काम को अंडरस्टैंड कर सके। For give him better understanding for his job, ताकि वो अपने जॉब को अच्छे से समझ सके और अच्छे से बिना किसी गलती के करवा सके ट्रैवल को। इसलिए bus driver itinerary bus driver के पास होनी चाहिए। और जो नेक्स्ट होता है हमारा टूर स्कॉट आइटनरी, जो हमें स्कॉट करवा रहा होता है टूर को, उसके पास ये आइटनरी होती है। ये बेसिकली मैनेजर्स की तरह ही होती है, जैसे मैनेजर की आइटनरी होती है वैसे ही स्कॉटेड टूर की भी होती है। पर इसमें क्या होता है कि मैनेजर्स की आइटनरी से कम डिटेल्स होती हैं जो स्कॉट करवा रहा होता है आइटनरी उसकी आइटनरीज में। ओके, तो I hope कि आपको यहाँ तक क्लियर हो रहा होगा। तो ये सारे टाइप्स, इन सारी चीज़ों को आप बड़े ध्यान से समझिएगा। तो नेक्स्ट हमारा आ जाता है things to be considered while preparing an itinerary. Itinerary को प्रिपेयर करते वक्त कौन कौन सी ऐसी बातें हैं, कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हमें ध्यान में रखना चाहिए। तो फर्स्ट हमारा होता है कि route map and routing of itinerary. तो जो रूट मैप होता है वो हमें होना ही चाहिए। Exact route of the Indian tour must be clear, क्योंकि अगर रूट के बारे में क्लियर नहीं होगा तो हो सकता है कि टूर अच्छे से ना हो, आप रास्ते में ही घूमते रह जाएं, है ना। तो इसीलिए एग्जैक्ट रूट ज़रूर होना चाहिए, उसके लिए मैप होना चाहिए और जो आइटनरी है उसमें रूटिंग भी डिटेल में बताई गई हो, इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए। तो नेक्स्ट हमारा है कि पासिंग the itinerary. जो आइटनरी है वो किस स्पीड से चलेगी, कौन से डे पे कहाँ जाना है, क्लाइंट्स की क्या रिक्वायरमेंट है, टूरिस्ट की क्या रिक्वायरमेंट है, क्लाइंट्स क्या चाहते हैं, किस स्पीड में वो अपने आइटनरी को करवाना चाहते हैं। तो जो आइटनरी है वो as per the client's requirement होनी चाहिए। और जो नेक्स्ट है हमारा इंटरेस्ट ऑफ टूरिस्ट, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर आप आइटनरी को टूरिस्ट के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग नहीं बनाएंगे तो कोई भी इसे पसंद नहीं करेगा, है ना। तो इसीलिए ये इम्पोर्टेंट हो जाता है कि जो हमारी आइटनरी है वो टूरिस्ट के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। इससे क्या होता है कि आइटनरी में मोर वैल्यू ऐड हो जाती है। अगर आपको आइटनरी में वैल्यू और ज़्यादा ऐड करनी है तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आइटनरी जो है टूरिस्ट के इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, है ना।
और फिर नेक्स्ट हमारा होता है डिटेल्स टू बी कंसिडर्ड। क्योंकि आप आइटनरी बना रहे हैं तो ऑब्वियसली आपको सारी डिटेल्स देनी होगी, है ना। तो इस बात का आपको बिल्कुल ध्यान रखना चाहिए कि आप अपने आइटनरी में हर छोटी से छोटी चीज़ का डिटेल इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। Okay, details like holidays, timing, expected weather, clothing, आप जहाँ जा रहे हैं वहाँ पे वेदर कैसा हो सकता है, आपको क्लोथ कैसे ले जाने चाहिए, इन सारी चीज़ों की डिटेल्स आपको आपके आइटनरी में ज़रूर देनी चाहिए, ज़रूर मेंशन करनी चाहिए, है ना। तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं। तो ये जो हमारा टॉपिक है G I T, group inclusive tour, ये बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। बेसिकली जी I T और एफ I T इन दोनों के बीच में डिफरेंस बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो आप बड़े ध्यान से समझिएगा। G I T group inclusive tour, इसमें क्या होता है, तो जो हमारा ग्रुप इंक्लूसिव टूर होता है इसमें ना there are tourist who travel in groups. जो टूरिस्ट होते हैं, बहुत सारे ऐसे टूरिस्ट होते हैं जिनको ट्रैवल करना पसंद होता है ग्रुप में, because group में लोग ज़्यादा सिक्योर फील करते हैं और अगर उसमें चार्जेस भी इक्वली डिवाइड हो जाते हैं, तो अगर कोई महंगा टूर है उसको भी आप वेरी इजीली अपने कंफर्ट जोन के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और सबसे मेन इसका ये होता है कि बहुत आप सेफ सेफ फील करते हैं ग्रुप में और इन्जॉय ज़्यादा कर सकते हैं, है ना। तो इसमें find they find travelling in a group they can enjoy an economic tour, such tourist feel more secure in group. जैसा कि मैंने अभी बताया, ग्रुप्स में टूरिस्ट जो है सिक्योर ज़्यादा फील करते हैं, है ना, because they are in company with others, क्योंकि वो दूसरों की कंपनी में होते हैं, है ना। और क्योंकि ग्रुप इंक्लूसिव टूर में हमेशा एक ना एक लीडर होता है, जो अगर ग्रुप को कोई दिक्कत होती है, कोई प्रॉब्लम होती है, तो ग्रुप उस लीडर के पास जा सकता है। इस वजह से भी जो टूरिस्ट होते हैं वो ग्रुप टूर करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं और इसमें इंजॉयमेंट भी ज़्यादा होती है, सिक्योर सिक्योर भी ज़्यादा फील कर सकते हैं और आपके पास हमेशा एक लीडर भी होता है, इसलिए लोग ग्रुप इंक्लूसिव टूर करना पसंद करते हैं। तो I hope कि आपको ग्रुप इंक्लूसिव टूर क्लियर हुआ होगा। तो नेक्स्ट हम आ जाते हैं F I T, FITs, free independent travellers. जैसा कि नाम से पता चल रहा है, फ्री एंड इंडिपेंडेंट, जो इंडिपेंडेंट होते हैं, इसमें जो ट्रैवलर्स होते हैं उनको वो पता होता है कि उनको कब जाना है, कहाँ जाना है, कैसे जाना है। और वो इसमें क्या होता है, ट्रैवलर्स अकेले ट्रैवल करते हैं। On travelers who plan their own trip and prefer to travel alone in a और इन अ स्मॉल ग्रुप। या तो वो अकेले ट्रैवल करना पसंद करते हैं या फिर किसी स्मॉल ग्रुप, दो चार जनों का ग्रुप हो गया, ऐसे स्मॉल ग्रुप में ट्रैवल करना पसंद करते हैं या फिर अकेले ट्रैवल करना पसंद करते हैं फ्री इंडिपेंडेंट ट्रैवलर्स में। और इसमें क्या होता है, इनको हर चीज़ की जानकारी होती है कि वो कौन से अकोमोडेशन में रहेंगे, कौन सा ट्रांसपोर्ट लेंगे, कौन सी कैटेगरी के होटल में स्टे करेंगे, है ना, और वो कौन से दिन कौन सा साइट सीइंग करेंगे, कितने घंटे के लिए करेंगे, कब करेंगे, इन सारी डिटेल्स उनको पता होती हैं, वो सारी अपने अकॉर्डिंग करते हैं। जैसे कि इनका नाम से पता चल रहा है, इंडिपेंडेंटली हर चीज़ को ये परफॉर्म करते हैं। तो ओके, तो नेक्स्ट हम यहाँ पे सारी चीज़ें जो हमारा unit 4 है वो कंप्लीट हो जाता है। तो इसमें हमने समझा फिर बेसिकली आइटनरी कैसे बनता है, क्या क्या बातों का ध्यान रखना चाहिए, जी I T, F I T, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है एग्ज़ाम के पर्पज़ से। ओके, तो आप इस वीडियो को बड़े ध्यान से देखिएगा। और हमने यूनिट वन, टू और थ्री भी कंप्लीट करा दिया है। अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो पहले उन वीडियोस को जाके ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको कोई भी डाउट है अभी तक, कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेरी है, तो do write in the comment section. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो do like, share and subscribe, and thanks for watching everyone. Thank you.